नाक बंद होना या नाक बंद होने की समस्या से आप बार बार परेशान हो रहे हैं, आपके nasalblockage की समस्या आपको रूटीन लाइफ के अंदर डिस्टर्बेंस पैदा करती है, तो आपको कहीं ना कहीं ट्रीटमेंट की आवश्यकता होती है। चाहे छोटा बच्चा हो, बड़ा हो, किसी को भी नाक बंद होने की समस्या हो सकती है, तो उसके अंदर होम्योपैथी की मेडिसिन कैसे आपकी हेल्प कर सकती है, इसको जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। मैं हूं डॉक्टर रामदेव लमोरिया, जोधपुर राजस्थान इंडिया से एक होम्योपैथी कंसल्टेंट, और आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Paras Homeopathy में। फ्रेंड्स, जब भी सर्दी या गर्मी का मौसम आता है या टेम्परेचर चेंज होता है, तब आपको नाक बंद होने की समस्या हो सकती है। कई बार छोटे बच्चों के अंदर लंबे समय तक नाक बंद रहता है, कुछ समय खुल जाता है फिर वापस बंद हो जाता है। कई बार एक साइड का नाक बंद होता है, एक साइड का खुला रहता है, या कई बार दोनों साइड के नाक बंद हो जाते हैं, तो सांस लेने में तकलीफ होने लग जाती है। कई बार बच्चे जो होते हैं, बड़े होते हैं, रात को सो नहीं पाते हैं, बार बार उठ जाते हैं, उनके गले में बार बार खराश की शिकायत होने लग जाती है, गले में तकलीफ होने लग जाती है, क्योंकि वो गले से नाक की बजाय गले से सांस लेना स्टार्ट कर देते हैं। तो ये समस्या होती है नाक बंद के अंदर। लेकिन इसको जानते हैं कि ये क्यों होती है, क्योंकि इसको अगर नहीं जानेंगे तो इसका ट्रीटमेंट प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाएगा। बहुत सारे लोगों को जल्दी रहती है कि हमें बस ट्रीटमेंट बता दो, हम ठीक हो जाते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप उसके कारण को, उसके रीज़न को नहीं जान पाएंगे तो प्रॉपर ट्रीटमेंट कितने समय में होगा, कितना टाइम लगेगा और कैसे होगा, ये आप नहीं जान पाएंगे, तो आप उस चीज़ को, ट्रीटमेंट को सही तरीके से फॉलो अप ही नहीं कर पाएंगे। तो चलिए बात करते हैं, अगर आपको नाक के अंदर बंद होने की समस्या है तो आप क्या करते हैं, नेजल स्प्रे का यूज़ करते हैं, एंटी एलर्जिक दवाइयाँ खाते हैं, एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन बार बार ये खाने की वजह से आपकी ये जो कंडीशन होती है रेस्ट करने लग जाती है, ठीक नहीं होती है, बार बार आप फिर परेशान होते हैं। आप स्टीम लेते हैं, अलग अलग तरीके के बफारे लेते हैं, फिर भी आपको आराम नहीं मिलता। तब आपको कहीं ना कहीं होम्योपैथिक मेडिसिन की रिक्वायरमेंट होती है, ज़रूरत होती है, वो आपकी हेल्प करती है आपकी इस कंडीशन को परमानेंटली ट्रीटमेंट करने में। अब उससे पहले जान लेते हैं कि ये कारण क्या हो सकता है आपकी नाक बंद होने का। फ्रेंड्स, आपको नॉर्मल जुकाम होती है, आपका नाक बंद हो जाता है। आपको कोई वायरल इन्फेक्शन हुआ नाक के अंदर, आपको नाक बंद हो जाती है। आपको अगर साइनोसाइटिस की प्रॉब्लम है, यानी आपके साइनस के अंदर सूजन आ गई है, तो आपको नाक बंद हो सकती है। ज़्यादातर छोटे बच्चों में या बड़ों में देखा यह जाता है कि जिन लोगों को नेजल पोलिप्स किया, नाक में मांस बढ़ जाता है, उसकी वजह से भी उनकी नाक बंद होती है। या कई बार नाक के अंदर जो एडिनोइड्स होते हैं, नाक के पिछले वाले हिस्से के अंदर उनकी ग्रोथ हो जाती है, साइज बढ़ के वो आपके सांस लेने में तकलीफ पैदा करने लग जाते हैं। या हमारे नाक के अंदर कुछ ऐसी घुमावदार रास्ते होते हैं जिनको बोलते हैं टर्बिनेट्स, तो टर्बिनेट्स के अंदर हाइपोट्रोफी हो जाती है, साइज बढ़ जाती है, तो वहाँ पर जो सांस जाती है उसको लेने में आपको तकलीफ आने लग जाती है, नाक कई बार बंद तक हो जाता है, ये सिचुएशन बन जाती है। या फिर आपकी नाक के अंदर कोई एक्स्ट्रा ग्रोथ बढ़ने लग जाती है, कोई मांस बढ़ जाता है किसी भी तरीके का, तो भी आपकी नाक के अंदर दिक्कत आने लग जाती है, नाक से आपको आवाज़ें आने लग जाती है। आपने सुना होगा कि रात को जैसे नाक से लोग लंबे लंबे सांस आती है तो उसके अंदर आवाज़ आती है, जिसको बोलते हैं स्नोरिंग, तो ये समस्या भी आपको परेशान करने लग जाती है। तो फ्रेंड्स, अगर आपके इन रीजंस में से कोई है तो आप इन चीज़ों का प्रॉपर तरीके से ट्रीटमेंट करवाएं तो आसानी से आप इस चीज़ से छुटकारा पा सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं कि इन कॉमन कंडीशन के अंदर आप किस किस तरीके की मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि होम्योपैथी के अंदर इन चीज़ों का परमानेंट ट्रीटमेंट होता है। आपको जानना जरूरी है कि आपके पीछे रीज़न क्या है, क्योंकि ये होम्योपैथी की मेडिसिन किसी भी तरीके का कोई साइड इफेक्ट नहीं करती, किसी भी तरीके की आपको आदत नहीं पड़ती है और धीरे धीरे इस चीज़ को ठीक कर देती है। तो चलिए बात करते हैं टॉप लीडिंग मेडिसिन कौन सी है। होम्योपैथी की टॉप लीडिंग मेडिसिन में सबसे पहली आती है लेमना माइनर। लेमना माइनर एक ऐसी मेडिसिन है जो आपके बार बार नाक बंद होने की समस्या है, नाक से आपको सांस लेने में तकलीफ होती है, साथ में आपको कई बार स्मेल नहीं आती है, नाक से सुगंध नहीं आ पाती है, या फिर कई बार आपकी नाक से दूसरे को पता चलता है कि स्मेल आ रही है उस कंडीशन के अंदर, या फिर आपने देखा होगा जिन लोगों को नेजल पोलिप्स की समस्या रहती है, नाक में मांस बढ़ जाता है, उनके लिए बेस्ट सेलेक्टेड मेडिसिन है लेमना माइनर। इसको मदर टिंचर फॉर्म में आप इस्तेमाल कर सकते हैं, दस दस बूंद आधा कप पानी में दिन में तीन बार ले सकते हैं। कि अगर डिपेंड ये करता है कि आपका केस किस तरीके का नेजल पोलिप्स की समस्या, अदर प्रॉब्लम है, तो कितने समय तक आप ले जा सकते हैं, ये डिपेंड करता है आपके कारण पे। सेकेंड मेडिसिन आती है दोस्तों, आपने देखा होगा कई बार हम रात को सोते हैं तो हमारा नाक बंद हो जाता है, दिन में हमारा नाक खुला रहता है, लेकिन रात में जैसे ही सोते हैं नाक पूरी तरीके से ब्लॉकेज हो जाता है। तो उस कंडीशन में सबसे बेस्ट सेलेक्टेड मेडिसिन है फ्रेंड्स नक्स वोमिका, जिसमें आपका नाक पूरी तरीके से बंद हो जाता है, आपको सांस लेने में तकलीफ होती है, तो उसकी वजह से बच्चा या बड़े बेल एकदम से उनको उठना पड़ता है, उस कंडीशन में नक्स वोमिका अच्छा काम करती है। अब एक मेडिसिन और आपके साथ डिस्कस करना चाहूँगा, वो है जेल्सीमियम। जेल्सीमियम एक ऐसी दवा है जहां पर आपको एयर का एक्सपोजर होता है, ठंडी हवा लग जाती है, जिसकी वजह से सर में दर्द होने लग जाते हैं, छींकें आने लग जाती है, नाक से पानी स्टार्ट हो जाता है, उसके साथ साथ में आपका नाक भी बंद हो जाता है। तो उस कंडीशन में सबसे बेस्ट मेडिसिन है जेल्सीमियम। जेल्सीमियम थर्टी पावर को आप दो से तीन बूंद जी पे भी डाल सकते हैं या आधा कप गुनगुने पानी के अंदर चार से पाँच बूंद डाल के आपको दिन में दो या तीन बार भी ले सकते हैं। तो ये कंडीशन आपकी अगर जनरल कंडीशन में आप इन चीज़ों से कवर हो जाती है, फिर भी आपको लंबे समय से ये नाक बंद की समस्या, nasalblockage की समस्या है, या फिर आपको नेजल कंजेशन की समस्या है, कई बार क्या देखा जाता है कि राइनाइटिस की प्रॉब्लम होती है, एक्यूट राइनाइटिस हो जाती है, तो आप उसमें बेलाडोना टू हंड्रेड पावर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसके अलावा according to symptoms medicine use की जाती है। अगर आपको ऐसी समस्या है, आप चाहते हैं हमारे से परामर्श करना, तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर के द्वारा अपॉइंटमेंट लेके कंसल्ट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर जानकारी अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करना नहीं भूलें, इससे आप हमारे को मोटिवेशन मिलता है और आपके लिए नई नई जानकारियाँ आपके साथ शेयर करने की कोशिश करते हैं। मिलते हैं नई जानकारी और नई वीडियो के साथ। धन्यवाद फ्रेंड्स।